Welcome to Mastermind Of GK. एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है Mastermind Of GK में। फ्रेंड्स, आज हम लोग आठवां मॉक टेस्ट देखेंगे। इसमें टोटल आपका जीके जीएस का 40 महत्वपूर्ण सवाल है जो आपका बिहार पुलिस फायरमैन के साथ साथ तमाम प्रतियोगिता परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिएगा। और जो स्टूडेंट पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग गेस करते चलिएगा। आज का पहला सवाल आपके सामने है रोहिंग्या, ठीक है। रोहिंग्या निम्नलिखित में निम्नलिखित देशों में से किसके एक जातीय समुदाय है? किस देश का जातीय समुदाय है रोहिंग्या? तो पहला का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number B, Myanmar का। सवाल नंबर दो देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा प्राचीन ग्रंथ पांचवा वेद भी कहा जाता है? कौन सा प्राचीन ग्रंथ को पांचवा वेद कहा जाता है? आप लोग गेस करते चलेगा फ्रेंड्स। दो नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, महाभारत को पांचवा वेद भी कहा जाता है, ठीक है। तीन नंबर सवाल को देखें, अंग्रेजों से लड़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई अठारह सौ अंठावन को शहीद हुई थी, यानी किस तिथि को शहीद हुई थी? तो तीन नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अठारह जून, ठीक है। अंग्रेजों से लड़ते हुए रानी लक्ष्मीबाई अठारह जून अठारह सौ अंठावन को शहीद हुई थी, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चार नंबर सवाल को देखिए, राजस्थान का सबसे बड़ा शहर कौन है? <clears throat> तो चार का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स आपका जयपुर। जयपुर है जो राजस्थान का सबसे बड़ा शहर है। चार का डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। पाँच नंबर सवाल को देखें, आकार के मामले में भारत सबसे बड़ा देश है। सिंपल सा क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सभी को पता होगा कि क्षेत्रफल या आकार के दृष्टिकोण से पूरे विश्व में भारत का जो सातवां पोजीशन आता है, सातवां स्थान आता है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। छह नंबर सवाल को देखें, निम्न में से कौन नवपाषाण संस्कृति स्थल नहीं है? नवपाषाण का संस्कृति स्थल इसमें से कौन सा नहीं है? छह का, तो इसका हो जाएगा फ्रेंड्स आपका भीमबेटका, ठीक है। भीमबेटका जो नहीं है, भीमबेटका मध्य प्रदेश में पड़ता है फ्रेंड्स, आज शैली चित्रों के लिए जाना जाता है, तो याद रखिएगा। भीमबेटका कहाँ है? तो एमपी में पड़ता है, मध्य प्रदेश में। यह है जो नवपाषाण संस्कृति स्थल नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा छः का। सात नंबर सवाल को देखिए, सात नंबर सवाल है जो अकबर के शासनकाल में मुगल साम्राज्य के वित्त मंत्री थे, कौन थे फ्रेंड्स? सात का गेस कीजिए। <clears throat> तो अकबर के शासनकाल में आपका राजा टोडरमल था जो मुगल साम्राज्य के वित्त मंत्री थे। ऑप्शन नंबर ए सात का करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर सवाल देखें, पलासी का युद्ध कब लड़ा गया था? डेट के साथ याद रखिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि पूछा जाता है, सिर्फ आपको ईस्वी नहीं पूछा जाएगा, आपका डेट भी पूछा जाता है। आठ का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो तेईस जून ना, तेईस जून सत्रह सौ संतावन ईस्वी को। देखिए यहाँ पर पंद्रह सौ संतावन, अठारह सौ संतावन और कितना सोलह सौ संतावन दिया है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा, तेईस जून सत्रह सौ संतावन ईस्वी में पलासी का युद्ध हुआ था, तो ऑप्शन नंबर बी आठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौ नंबर सवाल को देखें, यूरोपीय संघ की आधिकारिक मुद्रा निम्नलिखित में से कौन सी है? नौ नंबर सवाल, तो यूरोपीय संघ की जो आधिकारिक मुद्रा है उसका क्या नाम है? तो यूरो नाम है फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। दस, हाँ फ्रेंड्स, तो सवाल नंबर दस देखिए, सवाल नंबर दस आपका है कि भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें देखिए विद्यार्थी अक्सर कंफ्यूज होते हैं छब्बीस जनवरी और आपका छब्बीस नवंबर में। इसको ध्यान से याद रखिएगा फ्रेंड्स, करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? तो दस का जो करेक्ट आंसर होएगा आपका ऑप्शन नंबर डी छब्बीस नवंबर को। भारत में संविधान दिवस कब मनाया जाता है? तो छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है, क्योंकि फ्रेंड्स छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास ईस्वी को संविधान को अंगीकार किया गया था, स्वीकार किया गया था, ठीक है। इसलिए आपका छब्बीस नवंबर को प्रत्येक वर्ष संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास में भारतीय संविधान लागू हुआ था फ्रेंड्स, इसलिए छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा भारत में संविधान दिवस है जो छब्बीस नवंबर को मनाया जाता है। ग्यारह नंबर सवाल को देखें, निर्वाचक निर्वाचन मंडल जो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है का गठन कौन करता है? ग्यारह नंबर सवाल। तो देखिए इसका जो गठन कौन करता है फिर संसद और राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, ठीक है। ये भी आप क्वेश्चन इस तरह से इसको घुमा कर ये पूछा जाता है फ्रेंड्स कि आपका जो निर्वाचक मंडल होता है उसमें कौन कौन होते हैं फ्रेंड्स, यानी कि जो राष्ट्रपति का चुनाव होता है उसमें कौन कौन भाग लेते हैं, ये भी इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यही बात यहाँ पर है फ्रेंड्स कि निर्वाचन मंडल जो भारत के राष्ट्रपति का चुनाव करता है तो गठन कौन करता है? तो निर्वाचन मंडल का गठन किसके द्वारा होता है फ्रेंड्स? आपका संसद होता है और राज्य विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो होते हैं, ठीक है। इसका option number B correct answer हो जाएगा, ग्यारह का करेक्ट आंसर बी। बारह नंबर सवाल को देखें, भारत दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश है, तो भारत है जो दूसरा स्थान पे आता है, पहला स्थान पे चाइना है। ऑप्शन नंबर ए बारह का करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर सवाल को देखें कि भारत में आमतौर पर ज्वारीय वन के रूप में जाना जाता है, तो देखिए जो डेल्टाई वन है ना उसे ज्वारीय वन भी कहा जाता है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर सवाल को देखें, फतेहपुर सीकरी या विजय का शहर चौदह साल तक की राजधानी थी किसकी? तो चौदह नंबर सवाल का हो जाएगा फ्रेंड्स अकबर की, ठीक है। फतेहपुर सीकरी या विजय का शहर चौदह साल तक अकबर की राजधानी थी। चौदह का correct answer option number B होगा। पंद्रह नंबर सवाल को देखें, किस राज्य सरकार ने कृषि क्षेत्र में मिट्टी एवं जल की जांच के लिए कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत की है? टॉप मोस्ट भी आई सवाल है फ्रेंड्स, याद रखिएगा। कौन सा राज्य सरकार है जो कृषि क्षेत्र में मिट्टी एवं जल की जांच के लिए कृषि संजीवनी वैन की शुरुआत की है? पंद्रह का, तो ये कर्नाटका सरकार ने किया, इसलिए ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। सोलह नंबर सवाल को देखें, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसे भारत भारती सम्मान प्रदान करने की घोषणा की गई है? करंट अफेयर्स का प्रश्न है फ्रेंड्स, तो सोलह का जो करेक्ट आंसर होगा डॉक्टर सूर्यबाला को।
ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा किसे भारत भारती सम्मान प्रदान करने की घोषणा की गई है? तो आपका डॉक्टर सूर्यबाला को। सत्रह नंबर सवाल को देखें, आपका फरवरी 2021 में किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास युद्ध अभ्यास का सोलहवां संस्करण संपन्न हुआ? फरवरी 2021 में। तो सत्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन भारत और अमेरिका के बीच में हुआ था फ्रेंड्स, ठीक है, याद रखें। क्वेश्चन पुनः सुने कि फरवरी 2021 में किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास, जिसका नाम क्या था, युद्ध अभ्यास का सोलहवां संस्करण है जो किसके किसके बीच में हुआ था? तो भारत और अमेरिका के बीच में हाल ही में संपन्न हुआ फ्रेंड्स। तो सत्रह का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। अठारह नंबर सवाल को देखिए, चैलेंज वन उपग्रह निम्नलिखित में से किस देश का पहला उपग्रह है जिसे रूस द्वारा लॉन्च किया गया है? ये चैलेंज वन है जो किस देश का पहला उपग्रह है? अठारह का correct answer option number A Tunisia का है। और किस कहाँ से लॉन्च किया गया फ्रेंड्स, किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो रूस के द्वारा लॉन्च किया गया। तो देखिए इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। चैलेंज वन, चैलेंज वन है जो किस देश का पहला उपग्रह है? तो ट्यूनेशिया का है, जिसे रूस के द्वारा लॉन्च किया गया है। उन्नीस नंबर सवाल को देखें, कार्बन वॉच को लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश बना। तो कार्बन वॉच, ठीक है, कार्बन वॉच को लॉन्च करने वाला भारत का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन बना? उन्नीस का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, चंडीगढ़। बीस नंबर सवाल को देखें कि भारत में प्रति व्यक्ति सर्वाधिक आय किस राज्य की है? तो सबसे कहाँ का है फ्रेंड्स सबसे अधिक प्रति व्यक्ति आय? तो आपका गोवा राज्य का है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। बीस प्रश्न देख लिए फ्रेंड्स, पुनः बीस प्रश्न देखेंगे आपका टोटल चालीस हो जाएगा। चलिए पहला से देखते हैं फिर कि आर्ट ऑफ लिविंग, ठीक है, आर्ट ऑफ लिविंग के प्रस्तावक और प्रचारक कौन है? पहला नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Shri Shri Ravishankar. Art of living के प्रस्तावक और प्रचारक कौन है? तो श्री श्री रविशंकर जी हैं। दो नंबर, कौटिल्य का अर्थशास्त्र हमें प्रशासन के बारे में जानकारी देता है फ्रेंड्स। तो कौटिल्य का अर्थशास्त्र किसके बारे में देता है सबको पता होगा मेरे ख्याल से, ये आपका मौर्य वंश के बारे में ना, मौर्य वंश के प्रशासन के बारे में जानकारी देता है। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। कौटिल्य का अर्थशास्त्र हमें आपका मौर्य प्रशासन के बारे में जानकारी देता है। तीन नंबर सवाल देखते हैं, ग्रे क्रांति, ठीक है, संबंधित है। ग्रे क्रांति यानी भूरी क्रांति जिसे भी कह सकते हैं। ग्रे मीन्स क्या होता है? भूरा होता है ना, तो भूरी क्रांति, तो भूरी क्रांति जो का संबंध है जो आपका किससे है फ्रेंड्स? आपका उर्वरक से है ना। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा तीन का। चार नंबर सवाल को देखें, चार नंबर सवाल है, निम्नलिखित में से भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय राजकोषीय नीति तैयार करता है? चार नंबर सवाल, तो भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय है जो राजकोषीय नीति तैयार करता है? चार का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर होगा वित्त मंत्री, ठीक है फ्रेंड्स, वित्त मंत्रालय। पांच नंबर सवाल को देखें, कुर्दिश लोग निम्नलिखित में से निम्नलिखित देशों में से किस देश से संबंधी एक जातीय समुदाय है?
तो सवाल नंबर पाँच का करेक्ट आंसर क्या होगा फ्रेंड्स? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा पाँच का आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, इराक का। पहला क्वेश्चन भी कुछ इसी तरह से था फ्रेंड्स, आज का था आपका क्या था, रोहिंग्या, ठीक है। रोहिंग्या जो जातीय समुदाय जो कहाँ का है, तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखे थे वो म्यांमार का है। उसी तरह से कुर्दिश लोग है, ये है जो एक जातीय समुदाय है वो कहाँ का है, तो आपका इराक का है। पाँच का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। छह नंबर सवाल को देखें, ले अपशॉट का संबंध किस खेल से है? तो छह का जो करेक्ट आंसर ले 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 अपशॉट है जो आपका हॉकी से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ले अप शॉट का संबंध किस खेल से है, तो हॉकी से है। चलिए सात नंबर सवाल को देखें, किस वर्ष भारतीय संविधान में प्रथम संशोधन किया गया था? सात का करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका उन्नीस सौ कितना इक्यावन में प्रथम बार संशोधन किया गया था, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर सवाल देखें, इलिया राजा को निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में उनके योगदान के लिए जाना जाता है? इलिया राजा आठ का, तो इलिया राजा है क्या फ्रेंड्स, संगीत से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। याद रखिएगा इलिया राजा किस क्षेत्र से संबंधित है, संगीत क्षेत्र से। नौ नंबर सवाल को देखिए, बीसीसीआई का पूरा रूप क्या है? नौ का तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आपका board of control for cricket in India, option number C correct answer होगा नौ का। बीसीसीआई का पूरा रूप क्या है, तो board of control for cricket in India, नौ का correct answer option number C हो जाएगा। दस नंबर सवाल को देखिए, शुष्क पर्णपाती जंगल गिर में है, तो चौ आपका दस नंबर सवाल का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा गुजरात में, ठीक है। शुष्क पर्णपाती गिर, गिर है जो आपका गिर जंगल कहाँ पर, शुष्क पर्णपाती जंगल जिसका नाम क्या है, या तो गिर वन कहिए या जंगल कहिए, तो शुष्क पर्णपाती जंगल गिर है जो आपका गुजरात में पड़ता है, ऑप्शन नंबर सी दस का करेक्ट आंसर होगा। ग्यारह नंबर सवाल को देखें कि भारत की कम्युनिस्ट पार्टी का प्रतीक चिन्ह निम्न में से निम्न में से क्या है? ग्यारह का भारत की कम्युनिस्ट पार्टी का प्रतीक चिन्ह निम्न में से क्या है? तो ग्यारह का जो करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी बाली और हसिया, ठीक है। कम्युनिस्ट पार्टी का चिन्ह क्या है? तो आपका बाली और हसिया है। ग्यारह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। बारह नंबर सवाल को देखें, सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी, तो कब की थी फ्रेंड्स? चलिए बारह का गेस कीजिए, तो सत्रह सौ कितना हो जाएगा, सत्रह सौ चौरासी ईस्वी, ठीक है। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की थी, ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर सवाल को देखिए, पुस्तक इंटरप्रेटर ऑफ मालाडीज द्वारा लिखी गई है, किसके द्वारा लिखी गई है?
इंटरप्रेटर ऑफ मालाडीज पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये आपका झुम्पा लहड़ी ने लिखी है फ्रेंड्स। तेरह का correct answer option number C हो जाएगा। याद रखिएगा इंटरप्रेटर ऑफ मालाडीज पुस्तक के लेखक झुम्पा लाहिड़ी है। ऑप्शन नंबर सी तेरह का करेक्ट आंसर हो जाएगा। चौदह नंबर सवाल को देखें, ब्रांस सिटी, ठीक है, ब्रांस सिटी मर, मरचूला के नज़दीक कुपी पर उत्तराखंड में स्थापित की गई है। तो चौदह का करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स अल्मोड़ा, यानी ब्रांस सिटी मरचूला के नज़दीक कुपी पर अल्मोड़ा, अल्मोड़ा उत्तराखंड में स्थापित की गई है। ठीक है, अल्मोड़ा वहाँ का आपका जिला है, तो उत्तराखंड के अल्मोड़ा में आपका ब्रांस सिटी मरचूला के नज़दीक स्थापित की गई है। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिए ब्रांस सिटी कहाँ, तो उत्तराखंड के अल्मोड़ा। पंद्रह नंबर सवाल को देखें, पूरे देश में न्यूमोकोकल, ठीक है, पूरे देश में न्यूमोकोकल टीके लगाने की योजना है, यह टीका किसके विरुद्ध है फ्रेंड्स? पंद्रह नंबर सवाल इंपॉर्टेंट है। तो देखिए ये आपका हो जाएगा इसका निमोनिया, मस्तिष्क शोथ और सेल्फी सभी के लिए हो जाएगा। पंद्रह का correct answer option number D हो जाएगा। पूरे देश में न्यूमोकोकल, ठीक है, न्यूमोकोकल, ठीक है फ्रेंड्स, न्यूमोकोकल टीके, जो न्यूमोकोकल टीके है फ्रेंड्स वो किसके लिए है? तो आपका सिफिलिस, मस्तिष्क शोथ और निमोनिया सभी के लिए, इसलिए ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर सवाल को देखें, कह रहा है फ्रेंड्स कि हाल ही में हुए निधन में निम्नलिखित में से कौन सुम निम्नलिखित को सुमेलित करे, ठीक है। तो देखिए जो निधन सबका हुआ फ्रेंड्स वो किससे संबंधित है, इसको बारे में सुमेलित करना है सोलह नंबर सवाल का। तो देखिए आपका है रोहित सर आ, सरदाना, रोहित सरदाना नाम बहुत फेमस है फ्रेंड्स, जो आपका दंगल करवाते थे, आपका रोहित सरदाना आपका आज तक पर एक करवाते थे, डिबेट करवाते थे, बहुत अच्छे पत्रकार थे फ्रेंड्स। तो ये पत्रकारिता से संबंधित थे, तो आपका एक का तो क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा कंफर्म, सभी को पता होगा मेरे ख्याल से, जो कोरोना की वजह से उनकी मृत्यु हुई थी। तो मिलाते चलिएगा फ्रेंड्स, इसे सोलह का आपका जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा। मिलाते चलिए, एक का दो हो गया फ्रेंड्स, और आपका है हो गया जगमोहन मल्होत्रा, तो बी का हो जाएगा चौथा, ठीक है। जगमोहन मल्होत्रा है जो क्या है फ्रेंड्स आपका जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल थे। बच गया सी फ्रेंड्स आपका पंडित देवव्रत चौधरी, तो ये आपका सितार वादक थे, ठीक है। पंडित देवव्रत चौधरी थे जो आपका क्या थे, सितार वादक थे। और चंद्रो तोमर, चंद्रो तोमर थे जो आपका क्या था, ये शूटिंग से संबंधित रहते थे, शूटिंग, ठीक है। तो याद रखिए, सभी को एक बार पुनः रिवीजन करा देता हूँ फ्रेंड्स, याद कर लिए। रोहित सरदाना जो पत्रकारिता से संबंधित थे, आज तक के पत्रकार थे, बहुत अच्छे पत्रकार थे, हो सकता है क्वेश्चन पूछा जाए फ्रेंड्स। दूसरा है आपका कि जगमोहन मल्होत्रा ही आपका पूर्व जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल थे। पंडित देवव्रत चौधरी जिनका निधन हुआ वो सितार वादक थे। और चंद्रो तोमर थे जो आपका शूटिंग से संबंधित थे, जिनका हाल ही में मृत्यु हुई। तो सोलह का correct answer option number C होगा। सत्रह नंबर सवाल को देखिए, फरवरी 2021 में प्रकाशित पुस्तक ब्यूटीफुल थिंग्स की लेखिका है।
सत्रह का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आपका हंटर बाइडेन, यानी सत्रह का correct answer option number B हो जाएगा। फरवरी 2021 में प्रकाशित पुस्तक ब्यूटीफुल थिंग्स की लेखिका है कौन है? तो Hunter Biden, option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अठारह नंबर सवाल को देखें कि पूर्वोत्तर भारत में कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए महाबाहु ब्रह्मपुत्र परियोजना की शुरुआत किस राज्य से की गई है? तो अठारह का करेक्ट आंसर होगा ये आपका असम से। ठीक है, याद रखिएगा पूर्वोत्तर भारत में कनेक्टिविटी को बढ़ाने के लिए महाबाहु ब्रह्मपुत्र परियोजना ब्रह्मपुत्र ब्रह्मपुत्र परियोजना की शुरुआत किस राज्य से की गई है? तो आपका असम राज्य से की गई है। उन्नीस नंबर सवाल को देखें कि अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी इंडिया एनर्जी आउटलुक 2021 रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक भारत चीनी एवं भारत चीनी एवं अमेरिका के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता बन जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी द्वारा जारी इंडिया एनर्जी आउटलुक 2021 रिपोर्ट के अनुसार कह रहा है कि किस वर्ष तक भारत है जो चाइना एवं अमेरिका के बाद दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता बन जाएगा, कब तक? तो उन्नीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2030 तक बन जाएगा। चलिए फ्रेंड्स, आज का लास्ट सवाल को देखें कि हाल ही में किस व्यक्ति की अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन के महानिदेशक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये आपका अजय माथुर को नियुक्त किया गया है। बीस का करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी देखिए वेबसाइट पे काम चालू है फ्रेंड्स, अभी फायरमैन का क्वेश्चन अभी टाइप किया जा रहा है, उसका भी वीडियो बना के भी अपलोड कर दूंगा और वेबसाइट पे। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।